हमने बात की कि ओन पेज का रोल बढ़ रहा है और हमें ये भी पता है कि SEO में on page optimization और off page optimization दो types available हैं तो हमने on page में क्या क्या करना है मैं आपको यहाँ बता दूँगा लेकिन आपको यह याद रखना है कि on page optimization में वो सारे factors included हैं जो आपकी website से related हैं मतलब ये कि on the page वो factors होते हैं जो आपकी website से related होते हैं जितने भी factors जितने भी सवाल आपकी website से पूछे जा सकते हैं वो सारा on page optimization में count होता है for example आप से ये पूछा जा सकता है कि आपकी website कहा hosted है Google ये पूछ सकता है कि आपकी website से content किस तरह का है या उसमें क्या-क्या शामिल है मैं आपको detail में बता देता हूँ कि ये on page optimization के जो factors हैं ये किस तरह से divided हैं तो हमने तकरीब आपने इसको छे हिस्वा में divide किया है पहला इसा page level factors वो सारे factors जो आपके page के उपर होते हैं page के उपर क्या हो सकता है page के उपर आपका content होता है उसमें heading होती है या उसमें images हो सकते है उसमें different चीजें including your layout, your design इस सब चीजें page के उपर होती है तो Google ये पूछ सकता है कि ये कितना optimized है या ये कैसे है तो हमने इनको भी optimize करना होता है इसके बाद बात करें तो image की बात हुई तो अगर आपको याद हो तो Google में जब search करते हैं तो Google images की भी search करता है तो जितने भी आपकी website में images होते हैं वो भी Google में search होते हैं इसको हम image SEO भी कहते हैं और image के अपने बहुत सारे factors हैं जिनको optimize करना ज़रूरी है उससे आपकी SEO बेतर हो जाती है इसके बाद बात करें तो site level factors आते हैं site level factors अगर आपको याद हो तो हमने structure की बात की थी तो site level factors ज़रा दर structure से ही related होते हैं आपके website किस तरह structured है उसमें पूरी website में layout क्या है उसके कितने number of pages कितने हैं और Google को कितनी असानी से वो सारे factors मिल रहे हैं तो यह सब चीज़े site level factors में count होती है उसके बाद बात होती है advanced content optimization यह निके आपका content किस तरह से advanced level पे जा सकता है इसमें हम बात करेंगे कि आपके content को कैसे कैसे enhance किया जा सकता है कि Google आपको बेतरीन website समझे जब भी आपके website या आपकी products related कोई search queries होगी तो यह सारे advanced level factors हमने इस section में डाले हैं ताके आप इस topic में यह समझ जाएं कि किस तरह से आपके content को advanced level में हम optimize कर सकते हैं इसके बाद अगर मैं बात करूँ तो एक और बड़ा important factor है जो कि domain है जैसे हमने बात की domain name या उसका TLD वो बहुत important role play करता है SEO के अंदर तो हम इन में जितने भी domain के factors हैं वो सब discuss करेंगे जिसमें आपका TLD क्या होना चाहिए आपको domain का नाम क्या है और आपने कहां से खरीदी आपकी hosting कहां पर है तो क्या आपकी audience पाकिस्तान में है तो क्या आपकी hosting पाकिस्तान में है या आपकी domain में .pkr है तो यह सब चीजें Google देखता है और उसके बाग Google decide करता है कि क्या आपकी website उस search user के लिए बेतीन website है या नहीं है तो हमने यह भी ख्याल रखता है कि हम इन factors को optimize करें और आखिर में हमारे पास advanced factors है जिसमें हम थोड़ा technical बातें करते हैं इनको हम technical SEO के नाम से भी जानते हैं तो इस in advanced factors में वो सब चीजें शुमार होती है जो technical level पे Google देखता है अब technical से क्या मुराद है technical से मुराद यह है कि for example आपने किसी client से project पकड़ा और आपने उसकी website देखी तो website वो अच्छा code नहीं उस पे लिखा हुआ था या website बहुत heavy थी या website में बहुत सारे मसले थे जो आपकी SEO को रोक सकते हैं तो आपको तब क्या करना होता है आपको तब एक developer को involved करना होता है इन issues को fix करने के लिए developer SEOs नहीं होते ये भी हमने पहले बात की थी कुछ developers को लगता है कि वो अच्छे SEOs हैं लेकिन जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि developers को SEO से guide करना पड़ता है अगर आपको लगता है कि आपकी SEO इस developer पे या इस website पे dependent है तो जरूर कोशिश करें कि एक website बेतरीन कर ले अपने आप client से बात करें कि हमें ये अगर अच्छी SEO चाहिए तो हमें website भी ठीक करनी पड़ेगी अगर आपकी website मुबाइल पे लोड नहीं हो रही तो हमें लोड करवानी पड़ेगी तो ये सब चीजें technically बहुत complex हो जाती है लेकिन आपने इन सब issues को fix करने के लिए client से कहना है कि developer को hire कर ले अगर आपका अपना business है तो आप तब भी किसी ना किसी developer को hire करके इन चीज़ों को fix करवाएंगे क्योंकि ये भी इंत्याई एहमियत के हामिल है और अगर इनकी वज़े से आपकी website या आपका content को google index नहीं कर पा रहा तो आपको penalize कर सकता है या आपकी SEO effect हो सकती है तो हमारा चूंकि काम SEO को बेतर करना है तो हम चाहेंगे कि हम इन तमाम factors को बेतरीन कर ले और ये मैंने आपको mainman बड़े बड़े topics बता दिये हैं on page के अंदर हम further इनकी detail में जाएंगे और इसमें हम एक एक factor को practical करने ही कोशिश करेंगे और इसमें जाहतर hands on आपको experience मिलेगा जिसमें आपको मैं दिखाऊंगा भी कैसे ये घलत होता है कैसे ठीक करना होता है अगर आप करना चाहें तो आप कैसे कर सकते हैं